अब खबर भीलवडा से है जहाँ एस एसीबी की टीम ने कलेक्टेर परिसर में सारवजिनिक निर्माण विभाग की अधिशासी अभ्यंता के कारेले पर दबिस देकर तीन लाख रुपे की राशी बरामत की एसीबी के अनुसार ये राशी कंस्ट्रक्शन बिल पास करवाने की एवज मिली गई एसीबी के एसपी सुभागे सिंग ने बताया कि अधिशासी अभ्यंता भावरलाज जैपाल के कंस्ट्रक्शन के बिल पास करवाने की एवज में अवैद वसूली करने के शिकायत मिली दो लाक रुपे बरामत किये गए फिलाल एसे भी जैपाल से लगतार पूछताश में जुटी है अटरी जारी है और ये असरी दिन पर से जारी है सुस्राइक तस्थिक करेंगी सुटेवित टीक अना पर शाइंकाल अधिसरे बिचन के पास में जो रेक्स रकी हुई निकिकानलों के निचे एक लाक रुपे नकत्वरामत ओर इसी कच में एक अठेच कच है इसके अंदर है लोग के नीचे 2 लाग रुफे मिले जिनको चुपाई वी इस दिम रेकोवेत है जिनको अब जी लिये गिये और इसी खबर पर हमें अपडेट करने के लिए योगेंदर शर्मा हमारे साथ फोन लाइन पे मौझूद है योगेंदर एसी बी के टीम ने क्या कुछ पूरी कारवाई की? जी योगेंदर अब क्या कुछ कारवाई की जा रही है दिशासी अभेंता पे जिस तरह से एक लाग रुपे बरामद हुर उसके पच्चा आते फाइलों से दो लाग रुपे और बरामद हुए क्या उन्हें सस्पेंट किया जाएगा क्या एसी बी की टीम उनसे पुछ ताश कर रही है अब जहां जहां भी उनके आवास है जैसे बिलवाडा में भी दो आवास हैं मेडिकल परिसर में उनका एक अमरा नोने किराय ले रखा है किस एवज में रिश्रत ली जा रही थी चलिए योगंदर से हमारा संपर्क तूट गया लेकिन तमाम जानकार देने के लिए योगंदर बहुत बहुत शुक्रिया आपका एक बाफिर से आप सभी को बता दू कि भीलवाडा में एसी बी के टीम ने बड़ी कारवाई करते व कि में रिए एक में एक